नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। 2 नवंबर 2021 को तीन लोकसभा और उनतीस विधानसभाओं के उपचुनाव के जो रिजल्ट आए, इससे साफ होता है कि लगातार जिन राज्यों के चुनाव के रिजल्ट आए, कहीं पर टीएमसी की जीत हुई तो कहीं पर Congress को जीतता हुआ दिखाया गया। अगर बात करें हम kisan andolan की या हरियाणा की, क्योंकि हरियाणा और पंजाब से ही kisan andolan शुरू हुआ था और इसके बताए और बार बार पे ये बात कही जा रही थी कि केंद्र सरकार से नाराज है हरियाणा और पंजाब के किसान। पर जो रिजल्ट हरियाणा का देखने को मिला है उससे साफ ये प्रतीत होता है कि हरियाणा में kisan andolan का असर कहीं पर भी दिखाई नहीं दे रहा है। उपचुनाव का जो रिजल्ट आया है इसमें साफ है कि अभय सिंह चौटाला, जो कि इनेलो पार्टी से आते हैं, उन्होंने जीत हासिल की, पर इसी तरीके से यहां पर BJP की भी नैतिक जीत को देखा जा रहा है, क्योंकि जितना भी डिफरेंस चौटाला और BJP के कैंडिडेट में रहा है वो ज्यादा नहीं है। यहीं पर अगर देखा जाए तो Ellenabad से एक तरफ अभय सिंह चौटाला की जीत हुई है तो BJP भी अच्छे मार्जिन से, यानी कि 2019 से ज्यादा वोट मिले हैं BJP को, 14,000 से ज्यादा वोट लेकर आई है BJP इस बार हरियाणा से। तो इसको बार-बार पे ये बात कही जा रही है कि लगातार जो प्रयास का तथाकथित किसानों की तरफ से या फिर तथाकथित किसान नेताओं की तरफ से लगातार प्रयास किया जा रहा था, राकेश टिकैत की तरफ से कहा जा रहा था कि ये जो kisan andolan है ये भाजपा का समापन कर देगा, खत्म कर देगा। और इसी को लेकर Ellenabad में कई जनसभाएं भी राकेश टिकैत के द्वारा की गई, जहां एक तरफ अभय सिंह चौटाला ने भी तीन कृषि कानूनों को लेकर अपना विधानसभा से पद छोड़ दिया था, इस्तीफा दे दिया था, पर आज उन चीजों का कुछ भी असर नहीं दिखाई दे रहा है। अगर हम बात करें BJP को हराने के लिए तो लगातार प्रयास किया गया राकेश टिकैत की तरफ से, कुछ नेताओं को गांव-गांव जाने से भी रोका गया कि BJP अपना प्रचार हरियाणा के गांव में या फिर हरियाणा में ना कर पाए, पर उसके बावजूद भी जो रिजल्ट आज BJP को लेकर उपचुनाव में दिख रहा है उससे साफ है कि 2020 में लाया गया कृषि कानून का कोई भी मतलब नहीं है जिससे कि लोग नाराज हो हरियाणा की। इसी को लेकर अगर हम बात करें अभय सिंह चौटाला की, जो कि एक अच्छे मार्जिन से वो उनकी जीत तो हुई है हरियाणा पर, पर यहीं पर उनके वोटों पर भी पिछले साल से कुछ असर पड़ा है और Congress पूरी तरीके से अपनी जमानत जब्त करवा चुकी है हरियाणा में। और इसी को लेकर प्रदेश के गृह मंत्री, गृह राज्य मंत्री अनिल विज की तरफ से कहा गया है कि ये जो जीत BJP की हुई है, BJP को जिस तरह मार्जिन से हरियाणा की जनता ने वोट दिया है, ये जताता है कि आने वाले समय में इनेलो पार्टी को जितने वोट मिले हैं ये साफ संकेत देता है कि आने वाले समय में Congress का पूरी तरीके से खात्मा हरियाणा में हो जाएगा। अगर यहीं पर हम उपचुनाव की बात करें और या फिर आने वाले विधानसभा की बात करें तो ये kisan andolan है, इसे चलते चलते लगभग एक साल होने वाला है। 26 नवंबर से ये आंदोलन शुरू हुआ था और अब जब नवंबर में उपचुनाव के रिजल्ट आ रहे हैं तो BJP के ऊपर खास प्रभाव पड़ता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है इस आंदोलन का। राकेश टिकैत की तरफ से कहा गया था कि BJP अपनी विसाख खो देगी और जमानत जब्त हो जाएगी, पर आज जो चीजें हैं वो साफ दिखाई दे रही हैं कि किस तरीके से आज BJP बढ़त के साथ हरियाणा में आगे बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। 19 राज्यों के विधानसभा के चुनाव जैसे ही आए हैं तो कई ऐसे राज्य हैं जहां पर BJP ने अपनी जीत दाखिल की है। और यहीं पर अगर हम टीएमसी की बात करें तो वहां ममता बनर्जी ने भी परचम अपना लहरा दिया। पर लगातार कृषि आंदोलन को लेकर बात की जा रही थी, चुनावों का दौर शुरू हो चुका है, विधानसभा को लेकर ये कहा जा रहा था कि BJP जो है वो अपना गढ़ जमानत जब्त हो जाएगी, BJP को ज्यादा वोट नहीं मिल पाएंगे। पर अब जिस तरीके से रिजल्ट देखने के लिए मिल रहे हैं कि उपचुनाव के जो रिजल्ट 2 नवंबर को आए हैं, इससे साफ होता है कि कोई भी राकेश टिकैत की तरफ से जो बयानबाजी की गई या फिर जो और किसान थे उनकी तरफ से जो ऐलानबाजी की गई और BJP के नेताओं को प्रचार करने से हरियाणा में रोका गया, पर आज गांव के स्तर पर जो BJP की जीत हुई है, जो वोटों का मार्जिन मिला है वो काफी ज्यादा है। 2019 से 2019 में जितने वोट मिले थे उससे भी 14,000 ज्यादा वोट मिले हैं इस बार BJP को। इसको लेकर BJP के कई नेताओं का भी ये कहना है कि आगे चलकर ये जो वोट परसेंटेज है ये और भी ज्यादा बढ़ेगा। और यहीं पर अगर हम बात करें राकेश टिकैत की तो वो लगातार अभी भी केंद्र सरकार को लेकर बयानबाजी कर रहे हैं और राकेश टिकैत की तरफ से यह भी कहा गया है कि केंद्र सरकार के पास 26 नवंबर तक का टाइम है, उन्हें अगर कृषि कानूनों को वापस लेना है तो वो ले ले, फिर 26 नवंबर के बाद हम अपना नया प्रारूप तैयार करेंगे, नई चीजों को लेकर आएंगे और आंदोलन को और भी ज्यादा तेज करेंगे। यहीं पर अगर हम हरियाणा को फिर से जोड़कर देखें, क्योंकि हरियाणा से ही ज्यादातर किसान इस आंदोलन में थे और बार बार पे कहा जा रहा था कि पंजाब और हरियाणा के किसान जो है वो सरकार को घुटने टिकवा देंगे या फिर सरकार को बातें माननी पड़ेंगी, पर आज जो गांव और कस्बों में जीत दाखिल की है BJP के नेताओं ने। और अगर अभी की बात और, और उपचुनावों की बात करें तो यहाँ से ये भी प्रदर्शित होता है कि अभय चौटाला के लिए भी एक बड़ी समस्या है, क्योंकि अगर हम Ellenabad की भी बात करें जो कि गढ़ आसपास का, यहीं से kisan andolan शुरू हुआ। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो हर दूसरे दिन हमें यहाँ से खबर देखने के लिए मिलती है कि यहाँ हड़ंगे हुड़दंग या फिर किसानों की मांग लगातार तेज हो रही है, वो भी Ellenabad यानी कि हरियाणा के इस क्षेत्र से। और Ellenabad में ही BJP की इतनी अच्छी मार्जिन मिलना जो कि संकेत है अभय सिंह चौटाला के लिए, क्योंकि अभय सिंह चौटाला का ही क्षेत्र है Ellenabad और वहीं से अगर कम सीटें मिल रही हैं और भी क्षेत्रों से अगर कम सीटें मिल रही हैं तो विधानसभा के चुनाव अगर आगे चल के हरियाणा में होते हैं तो वहां पर समस्या पैदा हो सकती है अभय सिंह चौटाला के लिए। और BJP के नेता पहले से ही कह रहे हैं कि ये नैतिक आधार पर BJP की जीत है।
अगर इसी तरीके से और भी राज्यों के चुनावों की बात करें तो राकेश टिकैत का लगातार कहना है कि BJP के पक्ष में इस बार किसान वोट नहीं देगा और BJP जो है वो हार जाएगी। लगातार इस तरीके से बयान देने वाले राकेश टिकैत के भी बोल अब बदलते हुए नजर आ रहे हैं। अभी हाल ही में एक टीवी चैनल को दिए गए इंटरव्यू में राकेश टिकैत की तरफ से कहा गया कि अगर uttar pradesh की बात करें तो BJP को ज्यादा वोट नहीं मिलेंगे, पर uttar pradesh में Yogi सरकार ही वापस आएगी। ये वही राकेश टिकैत हैं जो लगातार ये कह रहे थे अभी अगस्त के महीने में कि हम जाकर लखनऊ को घेरेंगे और लखनऊ के चारों कोनों को सील करके हम किसानों को एकजुट करके कहेंगे कि Yogi आदित्यनाथ को वोट ना दें। और आज वही राकेश टिकैत का कहना है कि 2022 में अगर विधानसभा के चुनाव आते हैं तो Yogi आदित्यनाथ की सरकार वापस आएगी uttar pradesh में। uttar pradesh हो या फिर और विभिन्न राज्य जहां पर चुनाव विधानसभा के 2022 में आने वाले हैं। और अगर हम उपचुनावों के रिजल्टों की बात करें तो उससे साफ साबित होता है कि uttar pradesh में जिस तरीके से चीजें सरकार की तरफ से की गई हैं वहां से साफ है। और किसानों का भी अभी पिछले दिनों ही गन्ने का जो प्राइस है वो पच्चीस रुपए से लेकर उससे भी ज्यादा जो पैसा है वो बढ़ाया गया है किसानों के लिए। तो ये चीजें देखी जा रही है कि इन सब चीजों का भी लगातार फर्क पड़ रहा है। और राज्यों में भी जिस तरीके से केंद्र सरकार और जहां पर BJP शासित राज्य है, जहां पर जिस तरीके से काम किए जा रहे हैं किसानों के लिए, एक तरफ uttar pradesh के लिए इस तरीके से बयानबाजी कर रहे हैं राकेश टिकैत, तो वहीं पर दूसरी तरफ ये कहा गया है राकेश टिकैत की तरफ से कि वो मध्य प्रदेश में अपने आंदोलन को और भी ज्यादा तेज करेंगे, क्योंकि मध्य प्रदेश में सरकार जो है वो किसानों की नहीं सुन रही है। और इसीलिए लगातार जो BJP शासित राज्य है राकेश टिकैत की तरफ से उन राज्यों को टारगेट करके बार-बार पे कहा जाता है कि यहाँ किसानों की मांगों को नहीं माना जा रहा है। और बात करें उस Congress की जो धीरे-धीरे अपनी विसाख हर राज्य में खोती जा रही है, तो इसको लेकर कभी भी तल्ख टिप्पणी नहीं की जाती है राकेश टिकैत की तरफ से। uttar pradesh हो, हरियाणा हो या फिर पंजाब हो, किसानों की मांग या फिर तीन कृषि कानूनों को लेकर जिस तरीके से Congress हो या फिर अभय सिंह चौटाला या फिर तमाम और नेता जो लगातार किसानों को लेकर राजनीति कर रहे हैं, और उनकी तरफ से यह भी कहा गया है कि केंद्र सरकार की तरफ से जो तीन कृषि बिल लाए गए हैं, जिन्हें लगभग एक साल हो चुका है, वो किसानों के हित में नहीं है, जिसको लेकर कुछ नेता अपना पद छोड़ चुके हैं और कुछ लगातार इस बात का विरोध कर रहे हैं। पर जनता और जो असली किसान है, जो खेतों में काम करने वाले किसान हैं, उनके बीच में इन सब चीजों का कोई भी असर नहीं दिखाई दे रहा है, जो कि हमें साफ प्रतीत होता है। उनतीस राज्यों में हुए विधानसभा के उपचुनाव को लेकर वहां पे तीन लोकसभा, देश की तीन लोकसभा के भी ये उपचुनाव हुए थे और लोकसभा के चुनाव अभी 2024 में आने वाले हैं, जिसको लगातार राकेश टिकैत टारगेट करते हैं। और उनकी तरफ से यह भी कहा गया है कि अगर हमें जरूरत पड़ी तो हम 2024 तक रोडों पर बैठेंगे। ये वही राकेश टिकैत है जिनका आंदोलन दिन प्रतिदिन ढीला पड़ता जा रहा है। चुनाव हो या फिर विधानसभा चुनाव या फिर किसानों की अपनी राय, उनमें से कोई भी राकेश टिकैत या फिर ऐसे ही तथाकथित किसानों को अपना नेता मानने के लिए तैयार नहीं है और इसीलिए इस तरीके से जो वोटिंग की जा रही है, लगातार BJP को हर राज्य में बढ़त मिलती जा रही है, चाहे फिर वो विधानसभा के चुनाव हो, उपचुनाव हो या फिर नगर निकाय के चुनाव हो। हमने पिछले ही दिनों महाराष्ट्र और गुजरात में हुए चुनावों के नतीजे भी देखे कि किस तरीके से BJP को बढ़त हासिल हुई है और कई राज्यों में BJP की जीत भी हुई है। तो राकेश टिकैत के इस आंदोलन का कहीं पर भी असर पड़ता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है, जिस बात से BJP के कई नेता कह चुके हैं कि जो असली किसान है वो सरकार के इन तीन कानून, इन कृषि कानूनों से खुश है और बाकी के जो लोग रोड पर बैठे हैं वो वही लोग हैं जो मिडिल मैन है, जिन्हें अब किसानों का पैसा खाने के लिए नहीं मिल रहा है। और लगातार यही सवाल पूछे जा रहे हैं राकेश टिकैत से कि राकेश टिकैत को अब अपना आंदोलन जल्द ही समाप्त कर देना कर देना चाहिए, क्योंकि लगातार हो रही घटना से या फिर हुड़दंग से जो लगातार किसान आंदोलनों में से निकलकर सामने आ रहा है, अब जनता का जो विश्वास है राकेश टिकैत और जो का, और जो लगातार आंदोलन एक साल से हो रहा है इस पर नहीं है। और इसी को और यही एक बड़ी बात है कि आज BJP और राज्यों में कहीं पर भी किसान आंदोलन का कोई असर पड़ता हुआ नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि आज जनता समझ रही है कि ये जो एक साल से लोग रोडों पर बैठे हुए हैं और जो किसान नेता अपने आप को बोल रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ राजनीति के लिए ये सारी चीजें कर रहे हैं, किसानों के हक में बोलने वाला इनमें से कोई भी नहीं है। आपका इस टॉपिक पर क्या बोलना है और इस सारे मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय है, आप कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।